हम पढ़ रहते हैं मीडिया के बारे में उसी में में आगे बढ़ते हैं रोल आफ दे मीडिया प्लेस मेनी रोल्स इन दे वर्ल टूटे मीडिया जो है आ दुनिया में जो है बहुत महत्वपूर्ण भूमिकार पीपा रहा है साम of this are discussed below और इसमें से कुछ हम् नीचे discuss करेंगे सबसे पहले रहें परोवायड इन्फर्मेशन मीडिया जो है इन्फर्मेशन प्रोवाइट करता यह मीडिया अब मीडिया से अपिक्षा की जाती है कि वह निश्पक्ष तरीके से है दुनिया को फेर और अन्बियस्ट मेनर निश्पक्ष तरीके से है दुनिया भर को खबरों और सूचनों को जन्ता तक पहुंच चाहिए। फिर सर्व एज पॉब्लिक फॉरम फॉर डिबेट और डिस्कुशन उसका लाव वह सारवजनिक मंच के रूप में जो है वह सहाव करें शेवा करें। आपको निश्ट बार को जाहिए चेय। चाहिए। अहिए अन्याविके से अन्याविके से वह ही फॉर में बहुंच को बहुंच को जाहिए, पॉब्लिक बार करें। of importance. Debates may be on rising prices, government policies, social issues like the food you eat in your school canteen, state of water availability, crime in the city, etc. इसके अंदर किसकी स्टॉपिक पर जो है वो डिसकुशन हो सकता है, यह राय और जो चर्चा और राय परसुत करते हैं ताकि लोग जो है वो वर्ल का डैवलप्मेंट है उसके बारे में अपने जिसे के लिए आहिए यह किसी वीशेश समाचार को जो बहतर तरीकां से समझ सके इसके लिए जो है आपनी ऑपिनी डिसक्रशन होता है इसमें इसमें दर्शाओं को क्यों मात्व के एक निष्ट मुद्य पर जो है विबन राय और रस्टिकॉंट देने कि लिए भी काली करता ह जैसे विबेन विशय पर जो है डिबेट हो सकती जैसे कि बढ़ती हुई कीमते हैं यह सरकार की नहीतियां है फिर शोशल मुद्धें जैसे कि आप अपने स्कूल की कैंटीन में जैसे कुछ खा रहे हैं या पानी की जैसे उपलब्धता है या शहर के में बढ़ते हुए दा मीडिया इस अवेरी एफेक्टिव तूल तो क्रिये पब्लिक ओपिनिन ओन इंपोर्टेंट इस्यू बाइंप्रूविंग अवेरनेस अमंग दा मासेज उसके अलावा जो जन्ता की जुराय के भी जुए जागूरत बढ़ा कर जो मात्रपुर मुद्व पर जन्ता की राय बनाने के लिए मीडिया का एंबी जुए एक बहुत प्रभावी उपकरण है The media is expected to provide healthy and sensible entertainment to the mass which is within the accepted norms of decency of a society. मीडिया से अपैक्षा की जाती कि वे जन्ता को जो स्वस्थ और समझदर अच्छा मनोरंजन प्रदान करें जो किसी समाज की जो है शालिंता को जो मांदन जो दिये हो है मेजस जो दिये हो उनके अंदर ये हो फिरे मीडिया इस रस्पंसिबिलिटी मीडिया और उसकी जिम्मेवरी मास मीडिया क्राइब आइडिया और कन्वेक्शन अफू प्यू पीपल ऑफ यूज ओडियंस लिए कि जाशन आप बचल का बचल अस्यूज ओडिया और कुछ फ्यूज जो जोनके लगे ब्लीफ जोडिया ऑनके बनेद्वेक्या के हिए्पलिया और आफ यूज जोनके बचले जोडिया मास मीडिया कुछ जो विचारों और द्रड़ विष्वास को जो है वहन करती है और विशाव दर्श जो फ्यू पीपल उफ तो यूज ओडियंस के अंदर कुछ लोग या बड़ी ओडियंस भी में हो सकती है और यह ब्रह्मा को सकता है यह अंत में समय पर गलत व्याख्या की जा सकती है और लोग ऐसे विचारों से प्रवाइद हो सकते हैं जो उनकी जो अपनी मानेतव के अनुकूल हो सकते हैं और उनकी व्यक्तिकात पसंद नहीं भी हो सकती है लूब लूब व्यक्तिकात क्श। रिवल इनकी रेस्टीब लूब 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 टसने हैं ट्यूब लूब बाइस, और लूवेत, इन करवाच्याशम, और लूब द्यूब लूब बाश्याशन को आपनीर जांट आपनीज़ नहीं प्रूब पर वाज़। इसलिए एक और जहां मेडिया की जिम्मेवारी है कि वह अपनी रिपोर्टिंग से जो है बायज और बैनेंस, निश्पक्ष और संतुलिप्त रहे और दूसरी और लोगों को बड़े माने पर जो है समझदार साफदान और मेर्चुर होना चाहिए ताकि वह सूचनाओ को जो है कंभी रूप से आंकलन कर सके और जो शोचल एकोनोमिक और पॉलिटिक इंपोर्टेंस के जो मामले उसमें अपनी राय बना सके कि अलिजके। पॉल फुल कन एंसरे सूचलतब कर दूलिए उसमेह, कुछ फिल्छुराइ सब्सक्राइ़ किते परकोंणाओ कि और जुल्कुर्ण allजडिе परस त्शल कर विलेजियेंग, किट विलेफ विलेईंट्ऱ। श क्रते and their impact. Any news reported in a biased manner can cause disharmony and discord among the people and harm the country. People with lasered education and awareness level are more imprisonable and repeated watching of news and broadcasts can easily sway with their opinion. Hence, media groups ought to be sensitive to the requirements of the society. If media does not do so, the government may need to impose control and censorship, which is not appreciated by people in a democracy as they feed this restriction and restricts their right to speak and communication. अब्राजनेतिक विवित्ता से बढ़ा हुआ है तो क्योंकि जो भारती समाथ जो है वो सांस्क्रति धार्मिक या जो रीजनल है या फिर आइडियोलोजिकल या पॉलेटिकल विवित्ता से भरा हुआ है और सबका जो एड्यूकेशन लेवल है वो भी देश को नुक्षान पहुंचा सकती है और कम शिक्षित और जागरूप तक जो होते हैं वो से अधीक प्रवावित होते हैं और जो नियूज है या जो प्रसारण को बारबर देखने से आसानी से उनकी राय जो है ली जा सकती है इसलिए मीडिया जो मीडिया ग्रूप्स को जो है समाज की आवर्शक्ता के प्रति जो है समय दन्शील होना चाहिए यदि मीडिया ऐसा नहीं करता है तो सरकार को नियंत्रन वह सेंटर्शिप लगाने की आवर्शक्ता हो सकती है जो लोग जो की डेमोक्रेसी में लोगों द्वारा सराना नहीं की जाती है इसलिए वे इस फीड को बोलने और समात करने बोलने के लिए कि अपने अधिकार को प्रतिवंदित करते हैं थैंक्यू